Finding the derivative of 99x और 8x equal to hundred. देखिएगा कि क्या है, पहले तो फंक्शन आपको पता चल गया भाई, फंक्शन है वो क्या है ये, और पॉइंट x equal to hundred है, इसका मतलब ए की वैल्यू कितनी है, हंड्रेड है। चलिएगा अब देखते हैं यहाँ पे सॉल्यूशन में, और यहाँ से देखिएगा कि एफ ऑफ एक्स तो कितना है, नाइन्टी नाइन एक्स है, एंड एक्स इक्वल टू कितना है आपको हंड्रेड दिया हुआ है, हंड्रेड है, ठीक है, हंड्रेड है। तो देखिएगा कि यहाँ पे बाय बेसिक डेफिनेशन, ठीक है, डेफि अपनी डेफिनेशन है भाई। अब तो यहाँ से क्या करते हैं, एफ ऑफ डैश ए, और ये क्या आता है, लिमिट एच टेंडिंग टू ज़ीरो है, और यहाँ से एफ ऑफ ए प्लस का एच है और माइनस का एफ ऑफ ए, और ए है नीचे कितना है एच है। यहाँ तक क्लियर है आपको। तो यहाँ से देखेंगे तो क्या आएगा कि फंक्शन क्या दिया हुआ है भाई, नाइन्टी एक्स, नाइन्टी नाइन एक्स दिया हुआ है। तो क्या करेंगे भाई, गवर्नमेंट ने जो बोला है कि उसमें एक्स की जगह हम रखेंगे क्या, कि नाइनटीन ए, ए की वैल्यू तो नाइनटीन ए प्लस, इससे पहले हमें देखिएगा कि यहाँ पे ए की वैल्यू पुट कर देंगे ना, यहाँ पे ए कितना आपका हंड्रेड है भाई, ठीक है, और ये कितना आएगा limit h tending to zero, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, एफ ऑफ हंड्रेड प्लस का एच माइनस का हंड्रेड अपॉन में एच, ये है, ठीक है, यहाँ तक। अब यहाँ तक ठीक है तो चलिएगा आगे चलते हैं। तो आगे क्या करना है भाई, फंक्शन में वैल्यू पुट करेंगे और तो क्या करेंगे, ठीक है। तो फंक्शन में वैल्यू पुट करो, गवर्नमेंट ने फंक्शन क्या दिया नाइनटीन एक्स, तो यहाँ से अपने पास देखिएगा कि नाइनटीन और एक्स की जगह क्या रखोगे, टेन और प्लस माइनस का यहाँ पे हंड्रेड, तो ये क्या आएगा नाइन्टी नाइन और एक्स की जगह आप पुट कर दो हंड्रेड अपॉन में एच, ये यहाँ तक क्लियर है। अब यहाँ से क्लियर है तो आपको देखिएगा कि एफ ऑफ डैश और यहाँ से हंड्रेड है और limit h tending to zero है, यहाँ तक क्लियर है। अब अंदर मल्टीप्लाई कराओगे तो नाइन्टी नाइन ये और प्लस नाइन्टी नाइन एच और माइनस का नाइन्टी नाइन डबल ज़ीरो अपॉन में एच, ये कटा ये कटा यहाँ तक, और यहाँ से क्या है limit h tending to zero है और ninety nine h by h है, एच से एच गया तो यहाँ पे नाइन्टी नाइन आया। ये अपने पास देखिएगा कि डेरिवेटिव आया है कहाँ का, f of hundred equal to a.